नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar Media. दोस्तों, शाहरुख खान और आर्यन खान की कॉल रिकॉर्डिंग हुई वायरल, मच गया हड़कंप। जी हां, आप सभी को पता होगा कि जहां आर्यन खान को लंबे अरसे से जेल में रखा गया है और NCB की टीम आर्यन खान को छोड़ना भी नहीं चाहती है, तो वहीं दूसरी तरफ ये भी देखने को मिल रहा है कि शाहरुख खान जो हैं वो बहुत ज़्यादा छटपटा रहे हैं और वो अपने बेटे आर्यन खान को छुड़ाने के लिए अपनी लाख कोशिश कर रहे हैं, लेकिन फिर भी उनका जो बेटा है आर्यन खान वो अपनी गलती की वजह से इतनी बुरी तरह से जेल में है कि वो आज भी निकल नहीं पा रहा है। अब इसी बीच शाहरुख खान ने अपने बेटे आर्यन खान से फ़ोन पर बात करने की कोशिश की तो उनकी जो ऑडियो रिकॉर्डिंग है वो वायरल हो चुकी है। मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे इस ऑडियो में क्या-क्या बातें हुई हैं, मैं सुनाऊंगा आप सभी को, इसलिए आप सभी हमारी इस वीडियो को बहुत ध्यान से और अंत तक देखिएगा। दोस्तों, जब से ही आर्यन खान की गिरफ्तारी हुई है तब से ही शाहरुख खान के माथे पर साफ चिंता की लकीरें देखने को मिली हैं और ये हमने अनुभव किया है कि शाहरुख खान के तो मानो हवाइये उड़े पड़े हैं और शाहरुख खान को ये लग रहा है कि कहीं आर्यन खान के जरिए शाहरुख खान की भी गलतियां सामने ना आ जाएं और शाहरुख खान भी गिरफ्तार ना हो जाएं या फिर शाहरुख खान की भी पूछताछ ना हो जाए। इसी वजह से शाहरुख खान जहां काफ़ी घबराए हुए हैं, लगातार वकीलों के साथ एक के बाद एक मीटिंग कर रहे हैं, तो वहीं उनको आर्यन खान की हेल्थ को लेकर भी काफ़ी टेंशन नज़र आ रही है। और इसी बीच जब उन्होंने आर्यन खान से फ़ोन पर बात करने की कोशिश की तो उनका ऑडियो लीक हो गया। उन्होंने क्या बातें की हैं वो ध्यान से सुनिएगा। शाहरुख खान ने आर्यन से फ़ोन पर बात करते टाइम पर पहले तो सबसे पहले आर्यन खान के हाल चाल के बारे में पूछा कि आर्यन खान हैं कैसे, क्या उनको वो सारी सुविधाएं मिल रही हैं जो कि उनको घर पर मिलती थी। तो आर्यन खान ने इस पर कहा कि यहाँ जेल में उनके साथ बहुत बुरा बिहेवियर किया जा रहा है, इसके अलावा उनकी परेशानी जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है। साथ ही साथ उन्होंने बताया कि यहाँ टॉयलेट काफ़ी गंदा है। इसके अलावा उन्होंने ये बताया कि यहाँ पर आर्यन खान को अच्छा खाना भी नहीं मिलता, जिसकी वजह से आर्यन खान को बिस्कुट खा करके गुजारा करना पड़ रहा है। इस तरह से आर्यन खान ने शाहरुख के सवालों का जवाब दिया। इसके बाद शाहरुख खान ने आर्यन खान को संतावना दी कि वो बहुत ही जल्द आर्यन खान को जेल से बाहर निकाल देंगे और इसके लिए उन्होंने बताया कि वो किस तरह से लगातार वकीलों के संपर्क में हैं। और इसके बाद शाहरुख खान ने गौरी खान से भी आर्यन खान की बात कराई और गौरी खान ने भी फिर आर्यन खान से जब तक बात की, इसके बाद समय पूरा हो चुका था। और मैं आपको बता दूं कि जेल में एक लिमिट में ही कैदियों से बात की जा सकती है, इसी वजह से गौरी खान ज़्यादा बातें नहीं कर सकी और फाइनली फ़ोन को काट। अब इसके बाद खबर यह है कि आर्यन खान फ़ोन के कटते ही चिल्ला चिल्ला कर रोने लग गए और उनको ये समझ में आ गया कि अब वो शाहरुख खान से जल्दी मिल नहीं पाएंगे। और इसके बाद आर्यन खान की जेल में एक बार फिर से परेशानी बढ़ी है और इस तरह से शाहरुख खान का ये जो कॉल ऑडियो था वो पूरी तरह से वायरल हो गया और इस पर शाहरुख खान को भी पता नहीं चल पाया था। मैं आपको बता दूं कि शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान की एक बार फिर से 20 अक्टूबर को कोर्ट में सुनवाई होने वाली है और कहा जा रहा है कि 20 अक्टूबर को फैसला हो जाएगा कि आर्यन खान को लंबे टाइम तक जेल में रहना पड़ेगा या फिर इनको बेल मिलने वाली है। तो यही था इस वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ भी शेयर करना और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।